दोस्तो जैसे कि आप वीडियो के अंदर देख सकते हो ये डॉलर इंडेक्स का 4 गंटे का चार्ट है हम आपको ये चार्ट लगातार हमारे वीडियो से दिखाते आ रहे है हमने आपको ये क्लियरली बताया था कि डॉलर इंडेक्स को 200 एक्सपोनेशल और सिंपल मुविंग एवरेज के पास 4 गंटे के चार्ट पर कंटिनियूसली रेजिस्टन्स मिल रहा है और पिछले कुछ दिनों से ये 200 exponential और simple moving average के पास ही consolidate कर रहा था आप देख सकते हो आज 4 घंटे के चार्ट के उपर इसने 200 exponential और simple moving averages के उपर closing दी है उसी तरह से हमने आपको inverted head and shoulder pattern भी दिखाया था 4 घंटे के चार्ट के उपर आप clearly देख सकते हो ये inverted head and shoulder pattern से भी dollar index ने breakout दिया है उसी तरह से हमने आपको 4 घंटे के चार्ट के उपर rectangle pattern भी दिखाया था और आप देख सकते हो dollar index ने 4 घंटे के चार्ट के उपर ये rectangle pattern से भी breakout दिया है दोस्तो हमें लगता है डॉलर इंडेक्स के चार गंडे के चार्ट के उपर ब्रेकाउट कन्फर्म हुआ है डेली चार्ट के उपर भी आप ये ब्रेकाउट को देख सकते हो लेकिन दोस्तो आज की क्लोजिंग बहुती महत्वपूर्ण है अगर आज ये breakout confirm हो जाता है तो हमें लगता है कि डॉलर इंडेक्स के अंदर तेजी और बढ़ेगी हमने आपको हमारे वीडियो से ये लगातार बताया है कि हमारा नजरियाद डॉलर इंडेक्स के ऊपर तेजी का है और गोल्ड सिल्वर के अंदर गिरावट का डॉलर इंडेक्स के अंदर ये तेजी को आप अभी देख सकते हूँ सिल्वर ने हमने आपको डेली चाट के ऊपर क्लियरली दिखाया है कि राइजिंग ट्रेंड लाइन से ब्रेकडाउन दिया है और सिल्वर अभी भी ये rising trend line के नीचे ही consolidate हो रहा है उसी तरह से सिल्वर 200 दिनों के simple और exponential moving average के भी नीचे है आप वीडियो के अदर ये clearly देख सकते हूँ सिल्वर ने अभी भी 200 दिनों के simple और exponential moving average को उपरी तरप नहीं तोड़ा है और breakdown के बाद सिल्वर इसके नीचे ही consolidate हो रहा है जो clearly सिल्वर के लिए अच्छा संकेत तो नहीं दे रहा है गोल्ड के लिए हमने आपको बताया था 2064 डॉलर का level महत्वपूर्णर resistance है गोल्ड अगर इसके उपर निकल के इसके उपर closing देता है तो हमारा नजरिया change हो सकता है लेकिन गोल्ड अभी भी 2064 डॉलर के नीचे ही काम कर रहा है और उसी समय पर हमने देखा कि डॉलर इंडेक्स के अंदर आज breakout दिख रहा है लेकिन दोस्तों मैं clear करना चाहता हूँ कि ये breakout अभी भी confirm नहीं है breakout confirm होगा आज की closing के बाद तो आज की closing डॉलर इंडेक्स के लिए बहुती महत्वपूर्ण है वीडियो खतम करने से पहले मैं आपको फिर से एक बार बताना चाहूँगा कि मेरा नजरिया अभी भी gold silver में तेजी का नहीं है मैंने वीडियो से ये आपको लगातार बताया था कि डॉलर इंडेक्स के उपर मेरा नजरिया तेजी का है और आप ये तेजी को डॉलर इंडेक्स में देख सकते हो डॉलर इंडेक्स के डेली चाट के उपर आज breakout दिख रहा है लेकिन ये confirm होगा आज की closing के बाद ही तो आज की closing का इंतजार करना बहुत ही जरूरी है गोल्ड silver के अंदर जो लोग तेजी में है उनका view का मैं respect करता हूँ और उनका view भी सही जा सकता है लेकिन मैं आपको सिर्फ इतना बता रहा हूँ कि अगर dollar index उपर जाएगा तो gold silver में तेजी नहीं बनेगी अगर gold silver में तेजी बननी है तो dollar index का जो ये breakout आ रहा है इसे fail होना पड़ेगा और dollar index का ये breakout fail होगा ये rectangle pattern के नीचे closing आने पर लेकिन अगर dollar index इसी तरह से उपर जाता रहा तो gold silver के अंदर तेजी नहीं बनने देगा तो ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें comment दोरा जरूर बताए अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को जरूर लाइक करे चानल को सब्सक्राइब करे और वीडियो को अपने दोस्तों और पैचानवालों के साथ शेयर करना ना भूले तकि ये जानकारी आपके साथ उनको भी पता चल सके वीडियो देखने के लिए धन्यवाद थैंक यू